नमस्कार दोस्तों, VNKD STUDY PORTAL के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम सब इस वीडियो में 1857 की क्रांति से एग्जाम में जितने भी प्रश्न बन सकते हैं उन सभी प्रश्नों को देखेंगे। यदि आप लोग SSC, railway, NTPC, group D इन सभी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। और दोस्तों, इस वीडियो में हम सब कुल 25 प्रश्न पढ़ेंगे। आपका जितना भी प्रश्न सही होगा कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि आपका कितना प्रश्न सही हुआ है। तो चलिए हम सब शुरू करते हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न है, आप सब इससे बताइए, बताइए कि 1857 का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था। बताइए, दिल्ली से कि झांसी से कि मेरठ से कि कानपुर से। तो देखिए, पहले का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। 1857 का विद्रोह मेरठ से प्रारंभ हुआ था, याद रखिएगा। तो पहले का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। दूसरा प्रश्न है, आप सब इसे बताइए, बताइए कि 1857 के विद्रोह का तात्कालिक कारण था। बताइए क्या था। ऑप्शन दिया है चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग आरंभ करना, और देखिए ऑप्शन बी दिया है डलहौजी का जब्ती का सिद्धांत, ऑप्शन सी दिया है ब्रिटिश सैनिकों एवं भारतीय सैनिकों के वेतन में भारी अंतर, और ऑप्शन डी दिया है भारतीयों को ईसाई धर्म में परिवर्तित करने का। तो दोस्तों बताइए 1857 के विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था। तो देखिए दूसरे का ऑप्शन नंबर जो होगा आपका ए सही होगा, चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग आरंभ करना। तो देखिए दोस्तों, सिपाहियों के बीच अफवाह फैल चुकी थी कि कारतूस में लगी हुई चर्बी सुअर और गाय के मांस से बनाई जाती है। और देखिए दोस्तों, यह भी जान लीजिए, यह हिंदू और मुसलमान सिपाहियों दोनों की धार्मिक भावनाओं के विरुद्ध था। इसने दोस्तों 1857 के विद्रोह का जो तात्कालिक कारण था यही था, चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग आरंभ करना। अगला प्रश्न आपसे बताइए, तीसरा प्रश्न है, बताइए कि वह पहला भारतीय सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया। बताइए, मंगल पांडे कि शिवराम कि हरदेव कि अब्दुल रहीम। तो देखिए तीसरे का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। तो देखिए वह पहले भारतीय सिपाही थे जिन्होंने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया। देखिए वह मंगल पांडे थे। तो तीसरे का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा, आप सब इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, चौथा प्रश्न है, बताइए कि मंगल पांडे जिसने अकेले 1857 ईस्वी में विद्रोह का सूत्रपात किया संबंधित था। बताइए 34वीं नेटिव इन्फेंट्री से कि 22वीं नेटिव इन्फेंट्री से कि 19वीं नेटिव इन्फेंट्री से कि 38वीं नेटिव इन्फेंट्री से। तो देखिए दोस्तों, मंगल पांडे 34वीं नेटिव इन्फेंट्री के सिपाही थे। दोस्तों यह भी याद रखिएगा, मंगल पांडे ने 29 मार्च अठारह को बैरकपुर में चर्बी वाले कारतूसों का इस्तेमाल करने से मना कर दिया और देखिए दोस्तों अपने अधिकारी की हत्या कर दी। तो देखिए इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा, याद रखिएगा। मंगल पांडे का जो संबंध था वह चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री से था, याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, पांचवा प्रश्न है, बताइए कि बेगम हजरत महल ने अठारह के विद्रोह का नेतृत्व निम्नलिखित में किस शहर से किया था? बताइए, लखनऊ से कि कानपुर से कि बनारस से कि इलाहाबाद से? तो देखिए प्रश्न नंबर पाँच का ऑप्शन नंबर जो होगा आपका ए सही होगा। तो बेगम हजरत महल ने अठारह के विद्रोह का जो नेतृत्व किया था वह लखनऊ से किया था, याद रखिएगा। तो पाँच का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। देखिए दोस्तों, बेगम हजरत महल अवध के शासक वाजिद अली शाह की पहली पत्नी थी, इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर छह है, बताइए कि अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? देखिए दोस्तों, यह क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। यह एसएससी 2000 में, फिर यूपीएससी, यूपीपीएससी, यूपीपीसीएस, देखिए इन सभी पूछा गया प्रश्न है। तो देखिए यह इसलिए एग्जाम की दृष्टि से यह प्रश्न काफी जो है इंपॉर्टेंट है। तो बताइए अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड डलहौजी था कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक था कि लॉर्ड कैनिंग था कि लॉर्ड लिटन था? तो देखिए प्रश्न नंबर छः का जो सही विकल्प होगा वह देखिए ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही होगा। तो देखिए दोस्तों, लॉर्ड कैनिंग जो था यह अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल था, याद रखिएगा। देखिए दोस्तों, यह भी जान लीजिए लॉर्ड कैनिंग जो था वह भारत का प्रथम वायसराय था और गवर्नर के रूप में उसका कार्यकाल अठारह सौ छप्पन से लेकर अठारह सौ बासठ तक रहा, इसे भी याद रखिएगा। और देखिए दोस्तों, इस दौरान ही गवर्नर ऑफ इंडिया अठारह सौ अट्ठावन एक्ट पास हुआ, जिसके अनुसार governor of general of India को ही वायसराय घोषित किया गया, इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न चलिए हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर सात है, आप सब इससे बताइए। बताइए वर्ष अठारह के विद्रोह के निम्न नेताओं में किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया? बताइए कुंवर सिंह ने कि तात्या टोपे ने कि लक्ष्मीबाई ने कि मंगल पांडे ने? तो देखिए सात का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। देखिए दोस्तों, 6 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे का कोर्ट मार्शल कर दिया गया और यह भी याद रखिएगा 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को इन्हें फांसी दे दी गई, याद रखिएगा। अगला प्रश्न चलिए हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर आठ है, बताइए कि अठारह के विद्रोह में कानपुर में सैनिकों का नेतृत्व किसने किया था? बताइए कुंवर सिंह ने, कि तात्या टोपे ने, कि लक्ष्मीबाई ने, कि नाना साहिब ने? तो देखिए दोस्तों, प्रश्न नंबर आठ का ऑप्शन जो होगा बी सही होगा। तो देखिए अठारह के विद्रोह में कानपुर में सैनिकों का जो नेतृत्व किया था वह तात्या टोपे ने किया था। तो आठ का ऑप्शन नंबर बी सही होगा, याद रखिएगा। देखिए दोस्तों, तात्या टोपे भारत के प्रथम स्वाधीनता संग्राम के एक प्रमुख सेना नायक थे, तो याद रखिएगा इसे भी। अगला प्रश्न चलिए हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर नौ है, बताइए कि अठारह के विद्रोह की शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा था? बताइए नाना साहेब का नेतृत्व था कि झांसी की रानी का नेतृत्व था कि बहादुर शाह का सहयोग था कि हिंदू मुस्लिम एकता था? तो देखिए दोस्तों, प्रश्न नंबर नौ का जो सही ऑप्शन होगा वह ऑप्शन इसका डी होगा। तो देखिए अठारह के विद्रोह की शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व जो था वह हिंदू मुस्लिम एकता था, याद रखिएगा। तो नौ का ऑप्शन नंबर जो होगा आपका ये जो होगा सही होगा, इसे याद रखिएगा। चलिए हम सब अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न प्रश्न नंबर दस है, बताइए कि रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? बताइए मणिकर्णिका था कि जयश्री था कि पद्मा था कि अहल्या था? तो देखिए प्रश्न नंबर दस का जो सही विकल्प होगा वह ऑप्शन नंबर ए होगा। तो देखिए रानी लक्ष्मीबाई का जो मूल नाम था वह मणिकर्णिका था, याद रखिएगा। यह जो है प्रश्न काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, इसे याद रखिएगा। देखिए दोस्तों, लक्ष्मीबाई का जन्म वाराणसी में 19 नवंबर 1828 को हुआ था, याद रखिएगा। और दोस्तों आप सब इससे भी याद रखिएगा, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म जो हुआ था वाराणसी में 19 नवंबर 1828 को हुआ था, याद रखिएगा। देखिए उनके बचपन का नाम मणिकर्णिका था, लेकिन प्यार से उन्हें मनु कहा जाता था, इसे भी याद रखिएगा। चलिए हम सब अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह है, बताइए कि भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग ने, बताइए ऑप्शन ए दिया है अठारह की क्रांति का विद्रोह किया, ऑप्शन नंबर बी दिया है अठारह की क्रांति का समर्थन किया, फिर देखिए ऑप्शन नंबर सी दिया है अठारह की क्रांति में तटस्थ रहे, और ऑप्शन नंबर डी दिया है देशी शासकों के विरुद्ध संघर्ष किया। तो देखिए दोस्तों प्रश्न नंबर ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी सही होगा, भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग ने अठारह की क्रांति में तटस्थ रहे, याद रखिएगा। तो ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा, आप सब इसे याद रखिएगा। चलिए हम सब अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर बारह है, आप सब इसे बताइए। देखिए यह कथन दिया है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए पहला कथन दिया है कि मंगल पांडे बैरकपुर, देखिए बैरकपुर बंगाल में है, याद रखिएगा। तो देखिए पहला कथन दिया है मंगल पांडे बैरकपुर यानी बंगाल स्थित चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री का एक सिपाही था। दूसरा देखिए कथन दिया है वह पहला भारतीय सिपाही था जिसने एनफील्ड राइफल जिसमें चर्बी लगे कारतूस का प्रयोग होता था का प्रयोग करने से इनकार किया। देखिए तीसरा यहाँ पर कथन दिया है मंगल पांडे ने 29 मार्च अठारह को सार्जेंट मेजर यूजसन को गोली मारकर हत्या तथा लेफ्टिनेंट बो की तलवार से हत्या कर दी। और देखिए चौथा कथन दिया है विद्रोह के आरोप में मंगल पांडे को 8 अप्रैल अठारह को फांसी की सजा दी गई। बताइए उपयुक्त कथनों में कौन सा या कौन से कथन सही है। बताइए केवल एक और दो सही है कि केवल दो और तीन सही है कि केवल एक दो और तीन है कि एक दो तीन और चार ये सभी। तो देखिए दोस्तों प्रश्न नंबर बारह का जो सही ऑप्शन होगा वह देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो होगा डी होगा, एक दो तीन चार यह सभी देखिए कथन जो है सत्य है। तो यहाँ पर देखिए सही है, तो यहाँ पर देखिए बारह का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। यानी ये जितने भी कथन दिए हैं पहला दूसरा तीसरा चौथा यह सभी सत्य दिया है। चलिए हम सब अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर तेरह है, आप सब इसे बताइए। दोस्तों यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कर दीजिए। अगला प्रश्न आप सब बताइए, प्रश्न नंबर तेरह है, बताइए अठारह की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था। देखिए जितना भी प्रश्न हम सब पढ़ रहे हैं यह सभी देखिए पिछले साल के परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न है, इसलिए इन सभी प्रश्नों को आप सब ध्यान से पढ़िए। तो बताइए अठारह की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? बेंजामिन डिजरायली की लॉयड जॉर्ज की ग्लैडस्टोन की लॉर्ड पामस्टर्न। तो देखिए दोस्तों तेरह का ऑप्शन नंबर जो होगा आपका डी सही होगा। तो देखिए दोस्तों अठारह की क्रांति के समय ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री थे लॉर्ड पामस्टर्न से, याद रखिएगा। तो तेरह का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। चलिए अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर चौदह है, बताइए यहाँ पर देखिए दिया सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना, यानी आपको देखिए सूची एक से सूची दो को सुमेलित करना है।
तो देखिए दोस्तों, सूची एक दिया है विद्रोह का क्षेत्र दिया है और यहाँ पर देखिए सूची दो दिया है विद्रोह का नेता दिया है। तो देखिए ऑप्शन ए दिया है मेरठ, यहाँ पर देखिए दिया है कदम सिंह। ऑप्शन बी दिया है दिल्ली, यहाँ पर दिया है बहादुर शाह द्वितीय। ऑप्शन सी दिया है यहाँ पर देखिए हरियाणा, यहाँ पर देखिए तीसरा दिया है राव तुलाराम। फिर देखिए ऑप्शन डी दिया है बरेली, फिर नीचे देखिए चौथा खान बहादुर खां। तो आप सब बताइए यहाँ पर कौन सा सही सुमेलित होगा। तो देखिए दोस्तों प्रश्न नंबर चौदह का ऑप्शन जो होगा आपका ए सही होगा। तो देखिए प्रश्न नंबर चौदह का ऑप्शन ए सही होगा, यानी आप सब देखिए ए का एक होगा। तो देखिए मेरठ जो विद्रोह का क्षेत्र था वह कदम सिंह का था। फिर देखिए दिल्ली जो विद्रोह का क्षेत्र था यह देखिए बहादुर शाह द्वितीय का था। फिर देखिए हरियाणा जो विद्रोह का क्षेत्र था वह देखिए राय तुलाराम का था। फिर देखिए बरेली जो विद्रोह का क्षेत्र था वह खान बहादुर खां का था। तो देखिए इसलिए चौदह का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर पंद्रह है। बताइए अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजी साम्राज्य के विरुद्ध पंजाब में किसने सशस्त्र विद्रोह किया? बताइए सैनिकों ने कि नामधारी सिखों ने कि अकाली सिखों ने कि निरंकारी सिखों ने? तो देखिए दोस्तों पंद्रह का ऑप्शन नंबर जो होगा आपका बीस सही होगा। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजी साम्राज्य के विरुद्ध पंजाब में यहाँ पर देखिए नामधारी सिखों ने सशस्त्र विद्रोह किया, तो याद रखिएगा। तो पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। देखिए दोस्तों सिखों के नामधारी संप्रदाय के लोग कूका भी कहलाते हैं, याद रखिएगा। तो सिखों के नामधारी संप्रदाय के लोग क्या कहलाते हैं? कूका भी कहलाते हैं, याद रखिएगा। तो चलिए हम सब आगे देखते हैं। देखिए दोस्तों ये अभी जान लीजिए इन लोगों के सशस्त्र विद्रोह को कूका विद्रोह के नाम से पुकारा जाता है, इसे भी याद रखिएगा। चलिए हम सब अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सोलह है, इसे बताइए। बताइए कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ? बताइए दस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को हुआ कि सत्रह जून अठारह सौ अंठावन को हुआ कि छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को हुआ कि बीस जून अठारह सौ अंठावन को हुआ? तो देखिए प्रश्न नंबर सोलह का ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही होगा। तो देखिए बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता कुंवर सिंह का जो देहांत हुआ था वह 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को हुआ था, याद रखिएगा। तो 16 का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। चलिए दोस्तों हम सब कुछ कुंवर सिंह के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए कुंवर सिंह सन अठारह सौ सत्तावन के प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सिपाही और महानायक थे। और देखिए दोस्तों 23 अप्रैल अठारह में जगदीशपुर के पास अंतिम लड़ाई लड़ी थी, इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर सत्रह है, बताइए कि अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई? बताइए नवंबर अठारह सौ छप्पन में कि दिसंबर अठारह सौ छप्पन में कि जनवरी अठारह सौ सत्तावन में कि फरवरी अठारह सौ सत्तावन में? तो देखिए सत्रह का ऑप्शन नंबर जो होगा आपका सी सही होगा। तो देखिए दोस्तों जनवरी अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में नई एनफील्ड राइफल का प्रयोग आरंभ हुआ। तो देखिए जिसमें गाय और सुअर की चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग होता था, याद रखिएगा। तो देखिए प्रश्न नंबर सत्रह का ऑप्शन नंबर जो होगा सी सही होगा। तो चलिए हम सब इसी प्रश्न में कुछ जान लेते हैं। तो देखिए दोस्तों भारतीय सैनिकों को इन कारतूसों को मुंह से काट कर प्रयोग करने के आदेश दिए गए। 28 मार्च अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को चौंतीस नेटिव इन्फेंट्री बैरकपुर देखिए कोलकाता से सैनिक मंगल पांडे के नेतृत्व में इन कारतूसों के प्रयोग संबंधी आदेश का उल्लंघन किया गया। परिणाम स्वरूप मंगल पांडे को फांसी की सजा दी गई, इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न चलिए हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर अठारह है, बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौज के नवसंगठन से संबंधित है? बताइए पब्लिक सर्विस आयोग कि पील आयोग कि हंटर आयोग कि साइमन कमीशन? तो देखिए प्रश्न नंबर अठारह का ऑप्शन इसका बी सही होगा। तो देखिए दोस्तों अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौज के नव संगठन से जो संबंधित है वह पील आयोग संबंधित है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए अठारह का ऑप्शन नंबर बीस सही होगा। तो देखिए दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार द्वारा सेना के पुनर्गठन के लिए स्थापित पील आयोग की रिपोर्ट पर सेना में भारतीय सैनिकों की तुलना में यूरोपियों का अनुपात बढ़ा दिया गया, तो इसे भी याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर उन्नीस है, बताइए कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? देखिए यह भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। बताइए मीर तकी मीर ने कि जौक ने कि मिर्जा गालिब ने कि इकबाल ने? तो देखिए दोस्तों उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को मिर्जा गालिब जो थे, यह एक देखिए उर्दू कवि थे, इन्होंने देखा था। तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर जो होगा सी जो होगा सही होगा। देखिए दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कई चित्र मिर्जा गालिब के पत्रों और किताबों में मिलते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर बीस है, बताइए निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? बताइए मौलवी अहमदुल्ला शाह कि मौलवी इमदादुल्लाह कि मौलाना फजले हक खैराबादी कि नवाब लियाकत अली। तो देखिए बीस का यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही होगा। तो देखिए अठारह के विद्रोह में अंग्रेजों का जो सबसे कट्टर दुश्मन थे वह मौलवी अहमदुल्ला शाह थे, याद रखिएगा। देखिए दोस्तों मौलवी अहमदुल्ला शाह ने फैजाबाद में विद्रोह को अपना नेतृत्व प्रदान किया, यह भी याद रखिएगा। और ये अंग्रेजों के सबसे कट्टर दुश्मन थे। और देखिए दोस्तों वह मूलतः तमिलनाडु में अकाट के रहने वाले थे, पर वह फैजाबाद में आकर बस गए थे। देखिए दोस्तों इसलिए उन्होंने जो है फैजाबाद में विद्रोह को अपना नेतृत्व प्रदान किया, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर इक्कीस है, बताइए कि जगदीशपुर के राजा थे। बताइए नाना साहब थे कि तात्या टोपे थे कि लक्ष्मीबाई थी कि कुंवर सिंह थे। बताइए कौन सा विकल्प सही होगा। तो देखिए दोस्तों इक्कीस का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो जगदीशपुर के जो राजा थे वह कुंवर सिंह थे, याद रखिएगा। तो देखिए बिहार के शाहाबाद जिले के जगदीशपुर ग्राम में सत्रह सौ बयासी में जन्मे कुंवर सिंह ने जगदीशपुर की जमींदारी संभाली थी। और देखिए दोस्तों जगदीशपुर से उन्होंने ही अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था, तो इसे भी याद रखिएगा। दोस्तों आप सब यह भी जान लीजिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय इनके अदम्य साहस, वीरता और कुशल सेना नायकत्व के कारण इन्हें बिहार का सिंह कहा गया, इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न चलिए हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर बाईस है, आप सब इसे बताइए। बताइए कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया। बताइए खान बहादुर खान ने किया कि कुंवर सिंह ने किया कि तात्या टोपे ने किया कि रानी रामकुंवारी ने किया। तो देखिए दोस्तों प्रश्न नंबर बाईस का ऑप्शन जो होगा बीस सही होगा। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में कुंवर सिंह ने किया, याद रखिएगा। तो बाईस का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। चलिए हम सब अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर तेईस है, आप सब इसे बताइए। देखिए प्रश्न दिया है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा। यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए दिया है हिंदू मुस्लिम एकता की कमी, फिर देखिए ऑप्शन बी दिया है किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी, ऑप्शन सी दिया है इसके प्रभाव का सीमित क्षेत्र, फिर दिया है ऑप्शन डी यहाँ पर जमींदारों की असहभागिता। तो देखिए दोस्तों तेईस का जो होगा ऑप्शन नंबर इसका बी सही होगा। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः देखिए किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी के कारण देखिए यह असफल रहा, तो इसलिए तेईस का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा, याद रखिएगा। प्रश्न चलिए हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर चौबीस है, बताइए निम्नलिखित में किसने अठारह के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी? बताइए जेम्स आउट्रम व डब्ल्यू टेलर ने, कि सर जॉन के ने, कि सर जॉन लॉरेंस ने, कि टी आर होम्स ने। तो देखिए 24 का ऑप्शन नंबर देखिए इसका ए सही होगा। तो यहाँ पर देखिए अठारह के विद्रोह को एक षड्यंत्र की जो संज्ञा दी वे देखिए जेम्स आउट्रम व डब्ल्यू टेलर थे। तो यहाँ पर देखिए 24 का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर 25 है, बताइए निम्नलिखित वर्गों में किसने अठारह के विद्रोह में भाग नहीं लिया? बताइए खेतिहर मजदूरों ने, कि साहूकार ने, कि कृषक ने, कि जमींदार ने। देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया है, ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी दिया है एक और दो, ऑप्शन सी दिया है केवल दो, और देखिए ऑप्शन डी दिया है दो और चार। तो आप सब बताइए यहाँ पर निम्नलिखित वर्गों में किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया? तो देखिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वह ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर डी होगा, दो और चार। तो देखिए दूसरा और चौथा कौन कौन है? तो देखिए इस प्रश्न का ऑप्शन डी सही होगा, दो और चार। यानी देखिए साहूकारों ने नहीं भाग लिया, फिर आप सब देखिए जमींदारों ने नहीं भाग लिया। तो यही दोनों जो थे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिए, याद रखिएगा। तो दोस्तों आज का यह आखिरी प्रश्न था। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। यदि आप इसका दूसरा भाग भी देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।